वह अवस्था है जिसके द्वारा जो है वो अपने सामान्य वातावरणीय कारणों से हो सकता है, जो कि मेल फंक्शनिंग या रोग कारकों के द्वारा हो सकता है, जिसके फलस्वरूप लक्षणों का विकास होता है। ये जो चित्र है इसके अंदर आप एक ट्रायंगल देख रहे हैं। तो ये जो है पैथोजन्स के ऊपर डिजीज़ हो उसके लिए तीन चीज़ें होनी आवश्यक हैं। एक तो पैथोजन होना, रोग कारक का होना, दूसरा परपोषी का होना और तीसरा एनवायरमेंटल फैक्टर्स। ये तीन चीज़ें मिलकर जो हैं किसी भी कंपोनेंट हैं ये तीन डिजीज़ेस, जिसको कि डिजीज़ेस डिजीज़ेस का पिरामिड भी कहा जाता है। तो रोग के घटक एवं रोग पिरामिड एक चित्र बना हुआ है ये। तो इसमें क्या है कि ये जो है पिरामिड मतलब कि इसके अंदर चौथी चीज़ एक और टाइम का भी फैक्टर होता है, और अगर पैथोजन है तो उसका अमाउंट कितना है उसका भी जो है प्रभाव होता है। तो ये सब चीज़ें जो है मिलकर एक डिज़ीज़ के लिए एक कारण बनती है, डिज़ीज़ होगी या नहीं होगी डिसाइड करती है, जिसको कि पिरामिड कहा जाता है। नेक्स्ट चीज़ आती है रोगों का वर्गीकरण। कोई भी बीमारी है, मैंने भी बताया, उसका कारण जो होता है वातावरण के फैक्टर्स भी हो सकते हैं, जीव भी हो सकता है कोई भी उसका कारण। तो जो बीमारियाँ पैथोजन्स के कारण होती हैं वो तो एनिमेट या बायोटिक डिजीजेस कहलाती हैं या जैविक बीमारियाँ कहलाती हैं। लेकिन जो बीमारियाँ जिसमें कोई जीव नहीं जुड़ा हुआ होता है उस बीमारी को हम क्या कहते हैं? अजैविक। क्या कहते हैं उनको? अजैविक, अपरजीवी, या इंग्लिश में इसको हम बोले तो non parasitic, non infectious, inanimate diseases. तो इनएनिमेट डिजीजेज जो हैं इनका जो कारण है वो क्या है? वो जितने भी वातावरण के घटक हैं हमारे वो सभी इसका कारण हो सकते हैं। जैसे टेम्परेचर इफ़ेक्ट, टेम्परेचर जो है एक निश्चित तापमान जो है हर एक जीव को वृद्धि करने के लिए आवश्यक होता है। अगर उससे कम हो या ज़्यादा हो तो वो जीव वृद्धि नहीं करता है। तो किसी भी बीमारी अगर होगी तो उसके लिए जो है एक निश्चित तापमान की आवश्यकता होती है। हाई टेम्परेचर इफ़ेक्ट सबसे पहले हम देखेंगे उच्च तापमान। सामान्यतः एक से चालीस डिग्री के तापमान के मध्य जो है वो वृद्धि सही रहती है, अनुकूल तापमान माना जाता है। इससे अधिक या कम होने पर प्रभाव दिखाई देने लगते हैं। उच्च प्रकाश, हाई टेम्परेचर इफ़ेक्ट में उच्च प्रकाश, ऑक्सीजन की कमी और निम्न निम्न तुलनात्मक आर्द्रता के कारण जो कारण हो, जो है इसके प्रभाव देखे जाते हैं। जिस, जैसे कि उच्च तापक्रम पर सामान्यतः जो मांसल फ़सलें होती हैं, जैसे सेब, टमाटर, आलू इत्यादि है, इनके कलर चेंज हो जाते हैं और इनमें जो है हमें या तो फफोले दिखाई देने लगते हैं या धब्बे दिखाई देने लगते हैं या ये सूख जाते हैं, डेसिकेट हो जाते हैं इत्यादि लक्षण जो हैं ये दिखाई देने लगते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एंजाइम्स आप जानते हो कि पर्टिकुलर टेम्परेचर पर काम करता है और वो टेम्परेचर जो है एंजाइम को अगर नहीं मिलता है तो वो अपना कार्य नहीं करते हैं, सामान्य बायोकेमिकल रिएक्शंस जो होती हैं वो नहीं हो पाती हैं, जिससे कि कुछ कोशिकाओं की मृत्यु हो जाती है और पत्तियों पर हल, हरे पीले रंग के और भूरे रंग के धब्बे जो हैं वो दिखाई देने लगते हैं। हाई टेम्परेचर का ये इफ़ेक्ट दिखाई देता है बहुत सारी फ़सलों के अंदर। लो टेम्परेचर इसी तरह से जैसे हाई टेम्परेचर के अंदर एंजाइम्स कार्य नहीं कर पाते हैं, लो टेम्परेचर जो है इसका प्रभाव भी जैसे जो सर्दियों में क्रॉप्स उगती हैं, जैसे कॉर्न है, मक्का है, बीन्स हैं, फल सेम है, इनके ऊपर भी जो है काफ़ी सारे प्रभाव जो हैं लो टेम्परेचर के देखने को मिलते हैं। क्या होता है इसके अंदर अपरिपक्व फलों का जो है वो शाखाओं से गिर जाते हैं या सूख जाते हैं शाखाओं पर ही, और जो है जैसी संरचनाएँ जैसे कि आपके नींबू के ऊपर देखते हो कि ब्राउन कलर की छाल सी दिखाई देने लगती है, वो तो पैथोजेंस के कारण होती है, बैक्टीरिया के कारण, लेकिन इस तरह की कॉर्क जैसी संरचनाएँ भी बन सकती हैं और कोशिकाएँ जो हैं वो वैस्कुलर टिश्यू को प्रभावित करता है। ये लो टेम्परेचर जम जाता है पानी जो है वाहिनियों में, वाही प्लांट्स के अंदर, और इसके कारण जो है उसके ऊपर टिश्यूज़ के ऊपर धब्बे दिखाई देने लगते हैं और पौधे जो हैं उनमें वृद्धि जो होती है वो रुक जाती है, येलो कलर के स्पॉट्स जो हैं वो बनने लगते हैं। तो ये हुआ उच्च ताप और निम्न ताप के कारण क्या प्रभाव हो सकते हैं। अब हम नेक्स्ट जो पढ़ेंगे वो है ह्यूमिडिटी का प्रभाव, मॉइस्चर का प्रभाव। तो मॉइस्चर जो होता है लो मॉइस्चर इफ़ेक्ट भी होता है और हाई मॉइस्चर इफ़ेक्ट भी होता है। वातावरण में मॉइस्चर कम हो जाता है या ज़्यादा हो जाता है तो जैसे कम हो जाता है तो हमें गर्मी लगती है, ज़्यादा हो जाता है तो भी हम जो है परेशान होते हैं, ह्यूमिडिटी हो गई, पसीने आने लगते हैं हमको, हम कहते हैं बहुत ह्यूमिडिटी हो रही है, पसीने आ रहे हैं। इसका प्रभाव प्लांट्स के ऊपर भी उसी तरह से पड़ता है। तो निम्न सो मॉइस्चर कंटेंट, ह्यूमिडिटी क्या होती है, मॉइस्चर कितना है, पानी कितना है वातावरण के अंदर। निम्न आर्द्रता वाले क्षेत्रों में कुछ ऐसे लक्षण दिखाई देते हैं जिससे उनके रोगमुक्त होने का, रोगयुक्त होने का आभास होता है। जैसे पीलापन, स्टंटिंग मतलब वृद्धि रुक जाना उसकी, और उसके अंदर एक और लक्षण जो होता है, सूखे पड़ जाते हैं। वो सूखे क्यों पड़ जाते हैं, अभी हम और भी चीज़ों को आगे पढ़ेंगे। इसी तरह से हाई ह्यूमिडिटी जो है, हाई मॉइस्चर इफ़ेक्ट भी होता है, इसके कारण भी येलो हो जाते हैं और विल्टिंग जो है, सूखापन आ जाता है और जो है जड़ें नष्ट होने लगती हैं। तो इस तरह से जो है ये बहुत सारे प्रभाव जो है वास्तव में जो है वो देखने को मिलते हैं। हाई हो मॉइस्चर कंटेंट हो जाए या लो मॉइस्चर कंटेंट हो जाए, सामान्यतः इस तरह के लक्षण जो हैं, जो कि हाई ह्यूमिडिटी के हैं, वो अंगूर, टमाटर आदि में देखे जाते हैं। और जो है सूखापन जो कि मैंने बताया, और इस पे निशान बन जाते हैं, ये भी इसका कारण होता है। तो इस तरह से ह्यूमिडिटी भी जो है, आर्द्रता भी जो है वो नॉर्मल होनी चाहिए, तभी प्लांट जो है वो ढंग से ग्रो कर सकता है। इसी तरह से ऑक्सीजन का इफ़ेक्ट भी होता है। हमें अगर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो हम रिएक्ट करने लगते हैं, हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ने लगती है। अभी कोरोना के अंदर आप लोगों ने सबने सुना होगा कि ऑक्सीमीटर के द्वारा जो है ऑक्सीजन नापा जाता है और ऑक्सीजन की कमी होने के कारण मृत्यु ज़्यादा हो रही है। तो सिमिलरली प्लांट्स के अंदर भी अगर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो प्लांट्स भी ऑक्सीजन की कमी के कारण जड़ें सूख जाती हैं उनकी और उनका कोलैप्स हो जाती हैं उन कोशिकाएँ और उनकी मृत्यु हो जाती है। तो इस तरह से जो है इसका ऑक्सीजन की कमी का प्रभाव खेतों में ही नहीं बल्कि जो हम स्टोर करके मटेरियल रखते हैं, अनाज रखते हैं, फल रखते हैं, उनके ऊपर भी देखने को मिलता है कि वे कालेपन के रूप में दिखाई देने लगता है। हम फ्रिज में भी सब्जियाँ रखते हैं तो काली हो जाती हैं। तो ये सब इसलिए होता है क्योंकि जो है ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। कई बार हम टम, आलू को काटते हैं तो आलू आपको बीच में से काले दिखाई देने लगते हैं। काला दिखाई देना ऑक्सीजन की कमी की निशानी है कि।